They were lovely goats from the Himalayan range. वे Himalayan शेतर से सुन्दर बखरे थे. Quite different from the ones we see in the plains. अम जैसे कि हमारे मेदानी शेतरों में देखते हैं, उनसे अलग थे. They had long hair, उनके लंबे बाल, long flapping ears, और उनके लटकते लंबे कान and round noses, और गोल ना. The old woman called them Chapu, और वे वर्द महिला उन्हें चापू नाम से बुलाती है. Sindhu was greatly amused at the performance of the dancing gods. Sindhu बहुत बहुत परसन होता है, उनसकी नाचने वाले बखरोगी परस्तुनाच देखकर बखरोगा. And he believed what the old woman said about them. और वे विश्वास करता है कि वे वर्द महिला क्या कह रही थी उनके वारे में. They might not bring him a fortune. वे नेकल उनका भाग के लेकाएंगे. But he would certainly be able to your nephew manage every day by entertaining the village flock. नेकल उनके लिए भाग के लेकाएंगे, बलकि वे रोजाना गाउवालों को बनरजना करके कुछना कुछ रुपे पैसे कमा लेगा. Thus he argued in his own mind and accepted the offer. तब उसने अपने दिमाग में तरके वितरक किये और इस प्रस्ताव को स्विकार किया. Be content with what you have got my son. The old woman said gently. The old woman said gently. उस महिला ने सब्वेता से कहा. Here is the flute and there are my beloved goats. ये बासूरी है और वे प्यारे बक्रे हैं. God bless you all. बगवान का आशिर्वाद रहे तुम सब पर. Then she took Sindhu's two cows and went away. वे अपने सिंदू से दोन गाये लेती हैं और अपने रास्ते चली जाती हैं. And Sindhu wasn't. He pleased with the bargain. क्या Sindhu इस सोदे से कुछ नहीं था? He played the flute. वे बासूरी बजाता है. And the goats danced to the tune. और बखरे उसकी दुन पर नाचने लगते हैं. Joyfully he made his way along the path across the middle in order to reach home as quickly as he could. और वे आननी तरिके से मैदानी रास्ते को पार कर साथ में उनके साथ में चलता है कि जल्दी से जल्दी घर पहुँच जाए. But when his mother saw what he had brought back. जब उसकी माँ देखती है कि वे क्या वापिस लेकर आया है. She had unhappy. वे बहुत उदास होती है. उदास होती है. और वे तिनू मकरे उस बासुरी की दुन पर नाचने लगते हैं. जैसे हमेशा की तरह है. But it only made her sad. ये लेकिन ये सब कुछ उसे उदास दुखी कर रहा था. See thoughts. Her son had been cheated by wicked market flow. वे विचार कर रही थी कि उसके लड़के को बजार के दूस्ट लोग दुवारा ठग लिया गया है. दोका दिया गया है. और perhaps he had lost his sense. और वे साहर सोचती है कि क्या इसका मानसिक ये सोचने समझने की सकतिक हो चुका है. Are you sure you have not been cheated my son? तुम निश्चिन्त हो मेरे बेटे क्या तुम्हें ठगा नहीं गया है? दोका नहीं दिया गया है? शी क्राइड वे चिलाती है. We have hardly enough food to keep our salvage from starvation. हमारे पास पहले ही बुखमरी के लिए प्रयाव्द बोजन नहीं है. What will you do with these silly goats? और इन मूर्ख बकरों का हम क्या करेंगे? Don't be afraid mother. Draw mat matta. Implored sindhu. Sindhu ने निवेजन करते हुए कहा. I am neither mad and nor light-hearted. नहीं मैं पागल हूँ और नहीं मजा किया गया है. The dear old woman who exchanged these wonderful goats. वे वर्द महिला जिसने इन बकरों का आधन परदन किया for our cows. हमारी कायों के साथ में. Said to me that उसने मुझसे कहा है. They would someday bring a luck. वे तुमारा किसी दिन भागे लेकर आएंगे. And I believe her. मैं उसमें विश्वास करता हूँ. If they do not bring in a few pennies for our livelihood. और वे थोड़े थोड़े पैसे हमारी आजीवी का चलाने के लिए लेकर आएंगे. They will suddenly fetch a handsome price from our landlord. और नहीं तो मतलब जो हमारा जो जमीदार है. वो हमें अच्छा बिसका मुल्य दे देगा. Now Sindhu's landlord lived close to the village. और जो Sindhu का जो जगीदार होता है वो पास की गाओं में पास ही रहता है गाओं के पास में. His daughter उसकी लड़की. A girl of great beauty. उसकी बहुत सुन्दर लड़की थी. लड़की है. Soon hair of dancing. उसने जल्दी सुना नाचने वाले वक्रों के बारे में. And wanted her father to summon the pigeon for the entermand. और उसने अपनी पिताजी से कहा कि उसे मनोंजन कराने वाले के पास जल्दी से बुलावा भेज़ा जाए. So one day Sindhu took his flute. तो एक दिन Sindhu ने अपनी बासुरी ली and goats and went to the landowner's house. और वह जागेदार के घर की तरब में बासुरी और बक्रों के साथ में चला गया. She played his flute as well as he possibly could. उसने अपनी बासुरी बजाई जैसा कि वह बजा सकता था. And the three dancing goats danced as merrily as ever. और वह तिनु बखरे गुशी से वैसे नाचने लगे जैसे हमेशा नाचते थे. Their lovely long ear flapped rhythm. और उनके प्यारे लंबे कान और दुन पर नाचने लगे. And the movements of their limbs were graceful. और उनके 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 जो सरीर को नाच रहे थे. वह भी बहुत देखने लायक था. बहुत अच्छा था. It was an enchanting performance. और यह एक अदबुत परस्तुती थी उनकी. The landowner's daughter offered to buy off the goats. और जो जमीदार की बेटी होती है. उसने परस्ताव रखा एक बखरा खरीदने का. And asked what price Sindhu wanted for? और Sindhu इसके लिए क्या मुल्य चाहता है? It cannot be purchased with money. Dear lady. इसे पैसे से धन्चे नहीं खरीदा जा सकता. Dear lady. प्रिये महिला. Declare Sindhu. Adding. Sindhu ने गोशना की. Adding that if she really wanted his precious feeds. यदि वै उसके मुल्यवान पालतों खरीदना चाहती है. She would have to pay a visit to his widows. Mother. उसकी मा के पास में जाना होगा. And take her a barrel of foodstubs. और एक पीपा खाद सम्गरी का दे कर आना होगा. For he lived in a labor of his mother's happiness and comfort. और जो वे परिश्रम कर रहा है. वे अपनी मा की कुसी और आराम के लिए कर रहा है. The girl was so angered to have a goat. और वह लड़की बकरा लेने के लिए उत्सुक होती है. That she agreed. और वे सेमत हो जाती है. To go the pigeon's hut. उसकी उसकिसान की जूपडी पर जाने के लिए. With a barrel of foodstubs. और एक खाद सम्गरी का पीपा लेकर जाना होगा.